मनुष्य जाति के लिए वरदान है ये जामुन के पत्ते। शुगर, पथरी, दाद, खाज, खुजली को एक हफ्ते में ख़त्म करने की ताकत रखता है। चाहे दोस्तों, अगर आप पथरी की समस्या से परेशान हैं, आपको बार बार दाद, खाज, खुजली की समस्या होती है, आपके घर परिवार में किसी को भी डायबिटीज़ की समस्या है, तो ऐसी जानकारी आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी। देखिए दोस्तों, पहले के समय में ना हमारे दादा दादी इन वनस्पतियों का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा करते थे, या फिर कह सकते हैं कि जिस तरह से ना नीम के पत्तियों का प्रयोग होता है, वैसे ही इस तरह के पत्तियों का प्रयोग किया करते थे। हमारे आसपास ना आम के पत्ते होते हैं, जिस पर मैंने वीडियो बनाया था कुछ दिन पहले ही, और इसके साथ साथ हमारे पास ना बेर के पत्ते होते हैं, तो उस पर भी मैंने वीडियो बना दिया है। आज जो इस वनस्पति को आप देख रहे हैं ना, ये वनस्पति है दोस्तों जामुन के पत्ते। या दोस्तों, आज मैं आपको जामुन के पत्तों से होने वाले कुछ गजब के फायदे बताने वाला हूँ। जामुन के पत्तों में दोस्तों एंटी हाइपर ग्लिसरीमिक नामक तत्व होता है। इसके साथ साथ इसके अंदर ना एंटीबैक्टीरियल तत्व होता है। तो जितने भी लोग हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं ना, अगर आपके बार बार मुंह में छाले होते हैं, आप परेशान हो जाते हैं, आपका खाना पीना मुश्किल हो जाता है, यहाँ तक कि पानी पीना भी मुश्किल हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, जब भी हमारे मुंह में छाले हो जाते हैं ना, तो सही से आदमी बोल भी नहीं पाता है, खाना पीना तो बहुत दूर की बात है। तो अगर आपके मुंह में बार बार छाले होते हैं ना, तो छाला होने का सबसे बड़ा कारण है दोस्तों हमारा पेट साफ न होना। अक्सर पेट साफ न होने से मुंह में छाले निकल आते हैं। तो छाला को ठीक करने के लिए क्या करें, आप इसके पत्तों को ऐसे ही तोड़ करके ना चबाते हैं, ऐसे ही चबा करके थूक देते हैं ना, तो मुंह का छाला जो है ना ऐसे ही ठीक हो जाता है। या फिर आप इसको पानी में उबाल करके इसे काढ़ा बना करके कुल्ला गरारा करते हैं ना, तो इससे भी मुंह के छाले जो है ना ठीक हो जाते हैं। तो जामुन का जो पत्ता होता है गैस, कब्ज, एसिडिटी को भी मिटाता है। तो विस्तार से इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में बताएंगे। देखिए दोस्तों, जामुन का जो पेड़ होता है ना, वो हमारे देश भारत में ना लगभग में सभी के यहाँ पाया जाता है। अगर आप शहर में रहते हैं तो आपको शहर में भी मिल जाएगा, या फिर अगर आप गांव में रहते हैं ना, तो गांव में तो यह बहुत ही आसानी से हर जगह पर, हर कस्बे पर मिल ही जाता है। तो जामुन खाना जितना फायदेमंद होता है, उतना ही ज़्यादा फायदेमंद होता है दोस्तों इसके पत्ते। तो अगर आपको ये जानकारी ज़रा से पसंद आ रही है तो आप इस वीडियो को ना एक लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों, आपका एक लाइक करना हमारी मेहनत को सफल बनाता है। तो जहाँ पर भी आपके आसपास ये पत्ता दिखाई दे तो सबसे पहले आप इस पत्ते को ना तोड़ करके घर पर लेकर के आए। इसके छाले का भी प्रयोग होता है, जामुन के पत्तों का आप प्रयोग करें, इसके छाले का प्रयोग होता है, तो उसकी जानकारी मैं आपसे बाद में कभी शेयर करूंगा। तो मैंने ना इसकी पत्तियों को कुछ इस तरह से तोड़ लिया है। तोड़ने के बाद क्या करेंगे, सबसे पहले इसको स्वच्छ पानी से धो लेंगे।
और जब ये सड़क के किनारे लगा होता है, ये पेड़ जो होता है, तो बार बार इसके ऊपर न चिड़िया बैठती है या फिर धूल मिट्टी उड़ता रहता है, तो इसके पत्तों को गंदा कर देता है। तो सबसे पहले क्या करें, इसके पत्तों को आप जो है ना साफ पानी से धो लें। किसी भी औषधि को बनाते समय आप ध्यान रखें, पूरी सावधानी से बनाएं और पूरी स्वच्छता के साथ उसको बनाएं। इसलिए मैं हर वीडियो में बताता हूं कि आप जो है ना जिस पत्ते का प्रयोग कर रहे हैं, जिस वनस्पति का प्रयोग कर रहे हैं, सबसे पहले उसकी सफाई करनी ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप जो है ना कम से कम दो तीन पानी इसके पत्तों को अच्छे से धो लें। और कैसे इसका प्रयोग करना है, किन किन बीमारी में इसका प्रयोग करना है, पथरी में कैसे इसका प्रयोग करना है और डायबिटीज़ में कैसे इसका प्रयोग करना है, दाद खाज खुजली में कैसे इसका प्रयोग करना है, इसकी जानकारी मैं आपसे आगे बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो मैंने इसको धो लिया है और धोने के बाद क्या करेंगे ना, जिस तरह से मैंने इसके डंठल को यहाँ पे देखिए निकाला हुआ है, और वैसे ही आप इसके डंठल को निकाल लीजिए। और निकालने के बाद क्या करें, सबसे पहले आप इसको पीसें। हो सके तो आप इसको ना खरल में डाल करके कूटें या फिर सिलबट्टे पर इसको पीसें। इतना पीसें कि दोस्तों ये लुगदी की तरह बन जाए। इसके रस का भी आप जो इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके मुंह में छाले हो गए हैं तो इसको रस को ले करके अपने मुंह में भर करके कुल्ला गरारा करते हैं ना, तो मुंह के छाले जो होते हैं ना ठीक हो जाते हैं। तो ये देखिए हम कूट रहे हैं, वैसे आप इसको कूट लें। कूटने के बाद सबसे पहला इसका प्रयोग है दोस्तों दाद खाज खुजली में। देखिए आजकल के समय में ना हमारे पास अक्सर कमेंट आते रहते हैं कि सर हम दाद खाज खुजली से बहुत परेशान रहते हैं, पैसा हमने बहुत लगा दिया लेकिन ठीक नहीं होता है। तो जैसा कि मैंने आपसे बताया कि जामुन के पत्तों में एंटीबैक्टीरियल तत्व होता है, तो अगर आप इसके पत्तियों को पीस करके, जैसे मैंने पीस करके यहाँ पर रखा हुआ है, इसको वहाँ पर लगाते हैं या फिर इसके रस को लगाते हैं, तो हफ्ते भर के अंदर आपकी दाद खाज खुजली चाहे कितने भी पुरानी हो बिल्कुल ठीक हो जाती है। अगला प्रयोग है पथरी में। जी हाँ, अगर आपको पथरी की समस्या है, आपके घर परिवार में किसी को भी पथरी की समस्या है, तो जामुन के ना आप जो है ना 10 से 15 ग्राम पत्तियों को पीस करके, जैसे मैंने इसको पीस करके आपको दिखाया वैसे इसको पीस करके ना लुगदी बना लें। साथ में 2 से 3 काली मिर्च, काली मिर्च जो होता है उसको पीस करके, ये आपको मसालों में प्रयोग होने वाला एक प्रकार का आप कह सकते हैं कि एक चीज़ है, आपके घर के रसोई घर में इजीली आसानी से मिल जाएगा। तो आप क्या करें ना, इसकी 2 से 3 ग्राम, 2 से 3 काली मिर्च खड़ा लेकर के इसको पीस करके ना इसमें मिला करके सुबह शाम इसका सेवन करते हैं ना, तो पथरी जो होता है पेशाब के रास्ते निकल जाती है। लेकिन आपको इसका प्रयोग कम से कम हफ्ते में 3 या 4 बार करना पड़ेगा। लगातार करते हैं एक दो महीने तो आपकी पथरी जो है ना बिल्कुल गल करके निकल जाती है।
जिन लोगों को मान लीजिए बार बार बुखार हो जाता है तो बुखार में क्या करें दोस्तों, आप इसके पत्तियों का काढ़ा बना करके इसका प्रयोग कर सकते हैं। दो तीन पत्ते आप लें, एक गिलास पानी लें, इसमें डाल करके काढ़ा बना करके पीते हैं ना तो बुखार में लाभ मिलता है। अगर किसी को बार बार गैस बनता है, कब्ज की समस्या है, एसिडिटी हो जाती है, तो सुबह सुबह केवल आप जामुन के पत्ते चबाना या फिर इसका पाउडर बना करके, इसको छाया में सुखा करके इसका पाउडर बना करके सुबह शाम सेवन करते हैं तो पेट में गैस, कब्ज, एसिडिटी से आपको काफ़ी हद तक निजात मिल जाती है। आजकल आजकल के समय में गैस, कब्ज, एसिडिटी होना बहुत ही अहम बात है। तो आप इसके पत्तों को ऐसे ही चबा सकते हैं या फिर इसका पाउडर बना करके ले सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों डायबिटीज़ के बारे में। आजकल के समय में डायबिटीज़ रोग होना एक बहुत ही बड़ी जो है आप कह सकते हैं समस्या है, क्योंकि हर घर में इसका जो बीमारी है ना देखा जाता है। तो डायबिटीज़ होने पर क्या करें, आप जो है ना जामुन के छोटे छोटे जो पत्ते होते हैं जो बिल्कुल नए नए निकले होते हैं, सुबह सुबह खाली पेट इसको चबा करके आप जो है ना खाना शुरू कर दें। देखिए दोस्तों, जामुन के जो गुठली होते हैं ना, इनका प्रयोग अक्सर लोग करते हैं और ज़्यादातर लोगों को पता भी है कि जामुन का गुठली जो होता है ना, शुगर की बीमारी में कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो जामुन के गुठली का प्रयोग करें, साथ ही साथ हो सके तो आप इसके पत्तों को ऐसे ही तोड़ करके ना चबाना शुरू कर दें। इससे क्या होगा, आपके जो डायबिटीज़ की समस्या है धीरे धीरे करके उसमें कमी आने लगेगी और लगातार इसका प्रयोग करते रहते हैं तो शुगर की जो समस्या है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ साथ आप जब भी इसका प्रयोग करें ना तो खाने पीने का परहेज ज़रूर करें। किसी भी औषधि का इस्तेमाल करने से आप पहले यह तय कर लें कि आपको जो बीमारी हुई है ना, वह बीमारी किस वजह से हुई है या फिर क्या-क्या चीज़ें ऐसे कर रहे हैं कि वह बीमारी आपकी बढ़ जा रही है, तो आप ना उस एक्टिविटी को कम करना शुरू कर दें। यानी खाने पीने का परहेज़ करें, एक्सरसाइज करें, प्रॉपर डाइट का इस्तेमाल करें, प्रॉपर डाइट लें, जिससे कि आपको वो बीमारी कभी हो ही ना या फिर बीमारी कभी बढ़े ना। तो जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, साथ साथ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि वे लोग भी इसके बारे में जान सकें। तो इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। I hope आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करते हुए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। नमस्कार दोस्तों।